नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे 16 सितंबर बुधवार के तुला राशिफल के बारे में कि तुला राशि वाले जातकों के लिए आज का दैनिक राशिफल कैसा रहेगा, इन लोगों को कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से ज़्यादा सफलता, इनके मान सम्मान स्थिति में बढ़ोतरी हो सकेंगी, ये अपने कार्य क्षेत्र में किस प्रकार से बेहतर प्रदर्शन कर सकेंगे और किस प्रकार से इनके जीवन में खुशियां दस्तक दे सकती हैं, इनका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है और किस प्रकार से इनके समाज में इनको एक अलग से भी अलग पहचान मिल सकती हैं, इनके जीवन में जो भी दुख तकलीफें, समस्याएं, संकट और आर्थिक तंगियां चल रही हैं उन सबों से किस प्रकार छुटकारा पाया जा सकता है और किस प्रकार से इनके जीवन में कष्टों से, समस्याओं से समाधान मिल सकता है तथा आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, तुला राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके लिए आज के दिन आपको किस्मत का सहयोग प्राप्त होने वाला है और किस्मत के बलबूते आप अपने कार्य क्षेत्र में अपनी इच्छाओं को पूरा कर सकते हैं। आज आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। व्यावसायिक संदर्भ में महत्वाकांक्षी योजनाओं की शुरुआत की जा सकती है। अगर आप उच्च अध्ययन या नौकरी के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो आप निराश नहीं होंगे। आपकी कामयाबी में वृद्धि होंगी, नए संपर्क स्थापित होंगे, आप कुछ प्रभावशाली लोगों के साथ मिल सकते हैं। यदि पैतृक संपत्ति के संबंध में कोई भी मामला लंबित है तो आप आपके पक्ष में वे मामले तय किए जा सकते हैं। परिवार से भी आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। आपके प्रेम संबंध उत्सव होंगे तथा आपके प्रेम संबंध भी मजबूत हो सकते हैं। मित्रों, आज के दिन आपके प्रयास फल देंगे। आप जिस भी क्षेत्र में प्रयास करना चाहोगे उनमें आपको काफ़ी अच्छी खासी रिजल्ट मिल सकता है। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आप किसी नए साझेदारी या किसी नए एसोसिएशन में प्रवेश कर सकते हैं। आपके सामाजिक दायरे बढ़ेंगे। आप कुछ महत्वपूर्ण कनेक्शन को स्थापित कर पाएंगे। आपके उपन्यास, विचारों और कार्यशैली की सराहना होंगी। आपको वित्तीय स्थितियों में भी सुधार करने के मौके मिल सकते हैं, लेकिन सावधानी से सोचने के बाद ही नई संपत्ति में निवेश करने की कोशिश करें, क्योंकि आपके जीवन में इस समय कई प्रकार के असंगत और कई प्रकार के दुविधा परिस्थितियां चल रहा है। इसलिए आपको सोचने समझने की जरूरत रहेंगी। आप आध्यात्मिक गतिविधियों की ओर आकर्षित हो सकते हैं। बच्चे भी अच्छा अनुभव कर सकते हैं। आपके जीवन में बच्चों का विशेष सहयोग मिल सकता है। आज आपको कई वित्तीय फायदे हो सकते हैं। आप असीम दौलत के मालिक बन सकते हैं। आय के नए स्रोत बनेंगे। व्यावसायिक संदर्भ में आपका वक्त काफी अच्छा रह सकता है। परिणाम आपके पक्ष में आएगा। आपके निजी जिंदगी में भी आपको सब कुछ बढ़िया करने के मौके प्राप्त होंगे। परिवार और जीवन साथी का सहयोग मिल सकता है, लेकिन भाई बहनों के साथ आपका वाद विवाद हो सकता है। ऐसे में आप अपने भाई बहनों के साथ संबंधों को बेहतर करने की अवश्य कोशिश करें। आपका दिन प्रेम संबंधों के लिए काफी अनुकूल रहेगा, किंतु अगर आपके पड़ोसी से प्रेम होने की स्थितियों में आपको सावधानी से काम लेने पड़ सकते हैं, क्योंकि अगर आपका कोई संबंध प्रेमी यानी अगर कोई पड़ोसी से है तो आपको इस समय सावधान सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत रह सकती है। प्रेम को पाने के चक्कर में बेवकूफ़ बनने से आपको बचने की जरूरत रह सकती है। प्रतियोगिता परीक्षा में हिस्सा लेने वालों के लिए आज का दिन मिश्रित परिणाम दायक हो सकता है। आज के दिन प्रतियोगिताओं परीक्षाओं में बेहतर रिजल्ट प्राप्त होंगे। व्यावसायिक कार्यों में आपको अनावश्यक तनाव उत्पन्न हो सकते हैं, जिसके कारण आपके मन में थोड़े से विचलित और कई प्रकार के विचार ऐसे उत्पन्न हो सकते हैं जो कि आपके जीवन के लिए असंगत हो सकता है। किसी भी प्रकार के व्यापारिक निर्णय जिसमें कि आर्थिक जोखिम शामिल हो, उसके लिए समय उपयुक्त नहीं है। प्यार करने वालों के लिए यह समय सहयोगी रहेगा। पारिवारिक जीवन में भी आपका समय अनुकूल रहेगा, किंतु कोई भी निर्णय आवेश में आकर न लें। कर्ज देना इस समय आपकी परेशानी को पैदा कर सकता है, अतः कर्ज लेन देन से बचे रहने की अवश्य कोशिश करें। आज आपके लिए अनावश्यक क्रोध से बचना श्रेयस्कर साबित होंगे। हालांकि आर्थिक तनाव तो रहेगा, परंतु क्रोध से वे समाप्त नहीं होंगे, बल्कि उसका समाधान निकालना आपके लिए और भी कठिन अधिक कठिन हो सकता है। आपको सुदूर यात्राओं का योग बहुत ही प्रबल रह सकता है, जिनमें खट्टे मीठे दोनों तरह के अनुभव आपको प्राप्त हो सकते हैं। आपके संतान की ओर से जो भी चिंताएं चल रही हैं उन सबों से आपको छुटकारा प्राप्त होंगी। आर्थिक मामलों के लिए समय काफी लगातार प्रतिकूल बना रहेगा। आप अत्यधिक सावधानी बरतें और किसी के बहकावे में आकर कुछ बड़े और असंगत फैसले लेने से आपको बचने की जरूरत रहेगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको आगे चलकर परिणामों को काफी ज्यादा भुगतना पड़ सकता है। आपको किसी ऐसे प्रोजेक्ट से अप्रत्याशित लाभ मिल सकता है जो आपके दिल के करीब हैं। आपकी वित्तीय स्थितियों में भी सुधार हो सकता है। ऋण पर दिए गए पैसे भी आप जल्दी ही वसूल कर पाएंगे। मित्रों, आज के दिन आप अपने कार्य क्षेत्र में काफी अच्छे और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति कर सकोगे। आज का दिन उपलब्धियों से भरा रह सकता है। आप अपने महत्वाकांक्षी योजनाओं को अंतिम रूप देने में सक्षम होंगे। रुके हुए कामों में प्रगति होगी और परिणाम संतोषजनक रह सकते हैं। आप लाभ प्राप्त करने में सक्षम होंगे। आप कला और साहित्य की ओर आकर्षित हो सकते हैं। आज के दिन जो भी लोग इन क्षेत्रों से जुड़े हैं उन्हें अपने काम के लिए सराहना मिल सकती है और उनकी सभी बढ़ सकती हैं। आज यात्राएं संभव होंगी जो लाभकारी रहेंगी। आय के नए रास्ते भी खुलने वाले हैं। एक परिवार के साथ किसी मनोरंजक स्थल पर भी आप घूमने जा सकते हैं, जिनमें आपको सफलता अवश्य हासिल होंगी। इस समय आप अपने कार्यशैली में नया प्रयोग कर सकते हैं। आपके कार्यों को प्रशंसा मिलेंगी, आपके काम सफल होंगे, किंतु आपको थोड़ी सी सावधानी बरतनी पड़ सकती है। आपके सामने कुछ अनावश्यक खर्चे भी आ सकते हैं, जिनके कारण आप थोड़े मूडी रह सकते हैं या फिर थोड़ा सा आपको परेशान होना पड़ सकता है। आज के दिन उच्च अध्ययन के लिए प्रयासरत छात्रों को वांछित परिणाम जरूर प्राप्त होगा, बशर्ते आप अपने प्रयास को कड़ी मेहनत के साथ जारी रखें। व्यवसाय भी आपके जीवन में मजबूत संकेत भी प्राप्त कर सकोगे। आपको विशेष रूप से लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। तथा आज के दिन आपको बेकार की गतिविधियों पर भी, बेकार की यात्राओं से भी बचने का प्रयास जरूर करने होंगे। घर परिवार का ख्याल रखें। आपको स्त्री वर्ग से पूर्ण सहयोग अवश्य हासिल होंगे। धर्म या समाज से जुड़ा कोई कार्य कर सकते हैं। व्यावसायिक दृष्टिकोण से आज का दिन काफी शुभ रहने वाला है। नौकरी पेशा वाले जातकों को तरक्की या बेहतर मिल सकते हैं। कुछ लोगों को वांछित परिणाम और वांछित स्थानांतरण हो सकता है। व्यवसायी और उद्योगी भी अच्छी प्रगति प्राप्त कर सकते हैं। आप में से कुछ लोगों को एक नए सौदे प्राप्त करने के मौके प्राप्त होंगे। बदलाव या नौकरी की तलाश करने वालों को काफी ज्यादा सफलता हाथ लग सकते हैं। वित्तीय स्थितियों में भी आपका सुधार हो सकता है। आय का एक अतिरिक्त स्रोत भी उत्पन्न होंगे। पारिवारिक वातावरण भी आपका जीवंत रह सकता है और आपको आवाजाही जाने करने मिल सकते हैं। लंबी दूरी की यात्राओं की योजनाएं बनाई जा सकती हैं। गलतफहमी और लगातार असहमति पारिवारिक माहौल को निराशाजनक बना सकते हैं। यह स्थितियां आपको तनावग्रस्त कर सकती हैं। ऐसे में बेहतर होंगे आप अपने सारे के सारे गलतफहमियों को दूर करने की अवश्य कोशिश करें। आज कार्यस्थल पर भी आपके सहकर्मी और अधीनस्थों से भी टकराव होने का खतरा बन रहा है। घरेलू मोर्चों को निपटाने के लिए राजकीय बनने की कोशिश कर सकते हैं। दार्शनिक दृष्टिकोण अपनाकर वास्तविक दुनिया को उसके वास्तविक परिप्रेक्ष्य में देखने का प्रयास कर सकते हैं। वित्तीय व्यवहार और निवेश के साथ आपको अधिक सतर्क और सावधान रहने की जरूरत रह सकते हैं। आज के दिन आपकी कमाई घट सकती है और आपका धन अवरुद्ध हो सकता है या फिर आने वाला धन भी आपका रुक सकता है। ऐसे में थोड़ा सा धैर्य रखें। दूसरों के साथ अस्थायी गारंटी देने के लिए आपको प्रयास करने होंगे। आपको कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, किंतु परिणाम आपके पक्ष में होने वाला है। यदि आप अपना खुद का तो जल्दबाजी में किसी भी प्रकार के कोई भी निर्णय को लेने से पहले एक बार आपको सोचने की विशेष जरूरत रह सकते हैं। Tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी प्राप्त होंगी। आज के दिन अनुसंधान क्षेत्र से जुड़े लोगों को भविष्य संबंधी योजनाओं को पुनः विचार करना श्रेष्ठ हो सकता है। प्रेम संबंधों में लुप्त जातक अपने साथी की भावनाओं को पूर्ण रूप से महसूस कर सकते हैं। नौकरी चाहने वालों को सफल होने के लिए अतिरिक्त प्रयास करने पड़ सकते हैं। रिश्तेदारों के मिलने के लिए आपका समय काफी अच्छा रह सकता है। आज के दिन जो लोग अधिक उम्र वाले उम्रदराज व्यक्ति हैं, उन लोगों को जोड़ों से संबंधित अपने घुटनों में दर्द हो, हो सकता है। ऐसे में आपको विशेष रूप से सतर्क रहने होंगे। मानसिक रूप से आप थोड़े परेशान जरूर होंगे, परंतु आपकी परेशानी दूर होंगी। आपको विदेश यात्राओं का अचानक से मौका मिल सकता है, जिनमें आपको खुशियां अवश्य हासिल होंगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।